हेलो एवरीवन, आज बनाते हैं हम दो बैगन से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी और ये बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हम इसे पहले छोटे छोटे पीसेस में काट लेते हैं और जो ख़राब पार्ट होगा उसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए, इसे इसी शेप में मैं काट रही हूँ। आप चाहे तो बड़े शेप में भी काट सकते हैं। इसे पहले मैंने पानी में डुबा लेती हूँ, उसके बाद इसे निकाल लूँगी। अब यहाँ पर मैं ले ली हूँ चार टमाटर, मिर्ची और यहाँ पर है ये बड़ी, इसे मूली बड़ी कहते हैं, और मेथी भी ली हूँ। अब मैं एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल लेती हूँ। सबसे पहले हमें ये बड़ी को थोड़ा सा फ्राई करना है, थोड़ा सा सुनहरा भूनेंगे इसको। ये मूली बड़ी है, ये खट्टी सब्जी में डलती है। इसे हम निकाल लेते हैं थोड़ा सा भून के। अब हम इसे इसमें सरसों डाल देते हैं एक चम्मच और डालते हैं मिर्ची और साथ में हम कड़ी पत्ता भी डाल देंगे। इसके बाद मैंने मेथी भी काट के रखा था, उसे डाल देती हूँ क्योंकि अभी ठंड के मौसम में मेथी आती है। अब इसमें हम बैगन को डाल देते हैं और इसे थोड़ा सा पहले भूनते हैं। पाँच मिनट भूनने के बाद इसमें हम नमक डाल देते हैं एक चम्मच और एक चम्मच हल्दी डाल देते हैं और सबको अच्छे से मिला लेते हैं। उसके बाद इसमें डाल दूँगी मैं टमाटर। थोड़ा सा ढक देंगे ताकि टमाटर अच्छे से पक जाए। अब सबको अच्छे से मिला लेती हूँ और फिर थोड़ा सा ढक देती हूँ। आप चाहे तो इसी में हम दही डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़्यादा पकाती हूँ। ये देखिए, अब हम इसमें दही डाल देंगे। दही को अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे। आप जितना खट्टा डालना चाहते हैं दही उतन, उतना ही डाल सकते हैं।
सबको मैं मिला लूँगी। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी भी डाल देती हूँ और ये बड़ी को डाल देती हूँ। अभी मैंने रस थोड़ा ज़्यादा किया है क्योंकि बड़ी में रस अंदर चले जाता है तो कम हो जाता है रस। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ धनिया पत्ती और ये बन गया है हमारा सब्ज़ी। अब मैं इसे मिला लेती हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप भी ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe my channel. Thank you so much everyone for watching my video. मिलते हैं हम अपनी एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय।